नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल जियोतिश ग्रंथ गंगा में। ऐसे ही और वीडियो के लिए कृप्या हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। रामायन से जुड़े ग्यारह रहस्य जिनसे आप हैं अंजान। रामायन क्या है? हिंदू धर्म में रामायन को एक पवित्र ग्रंथ माना जाता है। रामायन कितने प्रकार के हैं? पूरी दुनिया में उपलब्ध रामायन को अगर हम देखें तो यह तीन सौ से लेकर एक हजार प्रकार के हैं। अलग-अलग देश में विभिन भाशा के रामायन उपलब्ध है। हिंदी में 11, बांगला में 25, तेलुगु में 12, तमिल में 12, मराठी में 8, उडिया में 6 लिखी गई है। इसके अलावा मल्यालम, अस्मिया, अर्भी, उर्दू, फार्सी, गुजराती, कंणड, इत्यादी भाशाओं में भी रामायन लिखी गई। यहां तक की विदेशों में भी रामायन प्रचलित है। भगवान ब्रह्मा के आदेश पर महर्शी वालमीकी ने इस महाकाव्य में पुरुशोत्तम प्रभुश्री राम की गाथा को श्लोक वद्ध किया है। इस रामायन में 7 अध्याय हैं, जिसे कांड के नाम से जाना जाता है। इसमें 500 उप्खंड तथा 24,000 श्लोक है। लिखते हुए महाध्यानी संत श्री तुलसीदास जी ने प्रभु श्री राम की पवित्र कथा को लोक भाशा अवधी में लिपिबद्ध किया। श्री तुलसीदास के द्वारा रचित इस रामायन को राम चरित्र मानस के नाम से जाना जाता है। राम चरित्र मानस बहुत ही लोक प्रिय हुआ। राम चरित्र मानस बहुत ही लोक प्रिय है। राम चरित्र मानस बहुत ही लोक प्रिय हुआ। शान्ता का विवाह रिशी रिश्यश्रिन के साथ हुआ था। रिशी रिश्यश्रिन के द्वारा राजा दश्रत ने पुत्र प्राप्ती के लिए पुत्रेश्थी करवाया था। राजा दश्रत को बहुत दिनों तक पुत्र नहीं हो रहे थे। अता उन्होंने पुत्र प्राप्ती के लिए पुत्रेश्थी यग्य करवाया था. इस यग्य को उनके दामाद रिशी रिश्य श्रिंग ने ही संपन्न करवाया था. गायत्री मंत्र रामायन का सार है महर्शी वालमी की द्वारा रचित वालमी की रामायन में 24,000 शलोक, 500 उपखंड तथा साथ कांड है इस रामायन के हर 1000 वा शलोक के पहला अक्षर से गायत्री मंत्र का निर्मान होता है गायत्री मंत्र में 24 अक्षर होते हैं, जोकि रामायन के हर हजारवे श्लोक के पहले अक्षर से बना है श्री राम के भाई किन के अवतार थे? जह सब को पता है कि श्री राम विश्नु के अवतार है परन्तु उनके भाई भरत लक्षमन और शत्रुगन किन के अवतार थे? लक्षमन शेशनाग के अवतार थे भरत भगवान विश्नु के हाथों में धारन किये गए सुदर्शन चक्र के अवतार है वही शत्रुग्न भगवान विश्णु के हाथों में धारन किये गए शंक सेल के अवतार माने जाते हैं भगवान शिव के धनुष का नाम क्या था? जिस धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ा कर भगवान श्री कृष्ण ने माता सीता से बिवाह किया था भगवान शिव के इस धनुष का नाम पिनाक था यह वही धनुष था जिसके एक तीर से भगवान शंकर ने त्रिपुरासुर की तीनों नगरियों को धारा शाही किया था इस धनुष के तंकार से बादल गर्जने लगते थे तथा परवत हिलने लगते थे चौदह वर्षों तक लगातार सोती रही उर्मिला तथा जागते रहे लक्षमन ऐसा कहा जाता है कि पूरे चौदह वर्ष की वनवास के दौरान लक्षमन भाभी और भया की रक्षा करने के लिए कभी सोए नहीं जब बनबास के पहली रात को भगवान श्री राम और माता सीता सो रहे थे तब निद्रा देवी लक्षमन के समक्ष प्रकट हुई लक्षमन ने निद्रा देवी से प्रार्थना किया कि उन्हें 14 वर्ष तक नींद नहीं आए ताकि वह अपने प्रिय भाईया और भाभी की रक्षा कर सकें निद्रा देवी ने उनकी यह विचार जानकर कहा कि अगर उनके बदले कोई और सोए तब यह संभव हो सकता है इसके बाद निद्रा देवी लक्षमन की आग्रह पर उनकी पतनी उर्मिला के पास गई उर्मिला ने सब कुछ जानकर 14 वर्षों तक सोने के लिए स्विकार कर लिया इस प्रकार लक्षमन 14 वर्षों तक जागते रहे और उर्मिला 14 वर्षों तक सोती रही रावन एक उतक्रिष्ट वीना वादक भी था यह तो सब को पता है रावन एक विद्वान तथा चारों वेदों का ग्याता था परंतु क्या आपको पता है कि रावन एक उतक्रिष्ट वीना वादक भी था जिसके कारण उसके प्रत्येक ध्वज में वीना का चित्र होता था रावन को यह वाद्य अंत्र बजाना बहुत पसंद था हालां कि अपनी इस विद्या को रावन ज्यादा महत्व नहीं देता था कुम्भकरण के 6 महीने सोने का कारण क्या था? जैसा हम जानते हैं कि कुम्भकरण छे महीने तक लगातार सोता था तथा एक दिन खाने के लिए उठता था दरसल एक बार कुम्भकरण के यग्य से प्रसन्न होकर भगवान ब्रह्मा प्रकठो उसे वर मांगने को कहा यह देखकर इंद्रदेव परिशान हो उठे उन्होंने सोचा कहीं यह इंद्रासन न मांग ले इंद्रदेव ने माता सरस्वती से प्रार्थना करके कहा कि आप उसके जीवा पर बैठ जाए फल्स्वरूप कुम्भकरण इंद्रासन के बदले निद्रासन मांग लिया श्री राम ने अपने प्रिय भाई लक्षमन को मृत्युदंड दिया लंका विजय के बाद श्री राम अयोध्या पर राच करने लगे उसी दौरान एक दिन यम देवता किसी विशय पर चर्चा करने के लिए श्री राम के पास आए बाचीत प्रारंभ करने से पहले यम देवता ने श्री राम से कहा कि जब तक हमारे बीच बाचीत होगी यहां कोई नहीं आएगा अगर कोई आया तो उसे आपको मृत्युदंड देना होगा तब श्री राम ने लक्षमन को द्वारपाल नियुक्त कर कहा उनकी और यम देव के बीच कुछ ज़रूरी बाच्चित हो रही है कोई अंदर नहीं आपाए अगर कोई आया तो उसे मृत्युदंग दिया जाएगा थोड़ी देर बाद श्री राम से मिलने दुर्वासा रिशी आ गए लक्षमन ने उन्हें विनमरता पूर्वक मिलने से मना किया दुर्वासा रिशी ने क्रोधित होकर पूरे अयोध्या को श्राप देने की बात कहीं लक्षमन ने अयोध्या वासियों को बचाने के लिए अपना बलिदान देना उचित समझा उन्होंने श्री राम से जाकर दुर्वासा रिशी के आने के बाद कहीं यह देखकर राम दुविधा की स्थिती में आ गए कि वो अपने भाई को मृत्युदंड कैसे दें इस दुविधा से निकलने के लिए उन्होंने अपने गुरु रिशी वशिष्ट से संपर किया रिशी वशिष्ट ने उन्हें कहा कि किसी प्रिय व्यक्ति का त्याग करना उसके मृत्युदंड के समान ही है श्री राम ने लक्षमन का त्याग करने का निर्नय किया यह जानकर लक्षमन ने कहा कि आप से दूर रहने से अच्छा है कि मैं मृत्यु को गले लगा लू। फिर लक्षमन में जल समाधी ले लिया। रावन की बहन शूरपनखा भी रावन का सर्वनाश चाहती थी। लक्षमन के द्वारा रावन की बहन शूरपनखा के नाक काटे जाने के कारण रावन ने माता सीता का हरण किया था लेकिन यही शूरपनखा ने रावन को श्राप दिया था कि उसका सर्वनाश हो जाएं। जाने के कि उसका सर्वनाश होने का श्राप दिया था। जाने के साथ जुड़का जीवन को जोतिर में बनाने जीवन सैली को बहतर करने और हिंदू और सनातन धर्म के बारे में समाज में जाहुकता फैलाने के लिए हमारे वीडियो को लाइक करे, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेयर करे और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करे